हमारे इस आज के सुंदर शाम में कला और संस्कृति के महोत्सव में उपस्थित हमारे बीच हमारे प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री आदरणीय प्रभुराम चौधरी जी, हमारे प्रदेश के ऊर्जा मंत्री आदरणीय प्रद्युम्न सिंह तोमर जी, हमारे कमिश्नर साहब, कलेक्टर साहब, हमारे प्रसिद्ध आज शाम के गायक, हमारे अपनी भूमि जबलपुर के करमहे साहब, उनके साथ तबले और सितार और हारमोनियम पे उनकी संगोष्ठी, और मेरे सामने बैठे हुए तानसेन की नगरी कि हमारे सभी गान के प्रशंसक जो इस शाम पर एकत्रित हुए हैं। तानसेन महोत्सव का कार्यक्रम है आज। ये दुनिया मशहूर होती है उद्योग के लिए, व्यापार के लिए, राजनीति के लिए। उद्योग, व्यापार, राजनीति जैसे शरीर के अंग होते हैं, वह दुनिया के अंग होते हैं। पर जैसे शरीर में आत्मा के बिना शरीर खाली होती है, वैसे ही संगीत और कला और संस्कृति के बिना ये दुनिया वीरान हो जाती है। और आज जो चंद मिनटों में दिन भर के दिनचर्या के साथ यहाँ बैठकर हृदय के तरंग को उठाने और बिठाने वाले हमारे करमही साहेब ने जो, जिनकी आवाज़ में इतनी जज्बात है, दिल और दिमाग कहीं और बहल जाता है।
इस वातावरण को देखिए, ये वातावरण है संगीत की, कला की, संस्कृति की, चारों तरफ। और आप और हमें गर्व होना चाहिए कि ये वो पवन भूमि है, पवित्र भूमि है। मियां तानसेन की और अनेक ऐसे संगीतकार और गायक जिन्होंने अपने ध्वनि से, अपने सुर से भारत पे केवल नहीं लेकिन दुनिया पर असर डाल दिया। मियां तानसेन की कहानी भी एक ऐसी अद्भुत कहानी है। उनके पूज्य पिता मकरंद पांडे जी कई साल संतान के खोज में भगवान की आराधना में लगे हुए थे। तभी एक पीर ने 500 साल पूर्व उन्हें कहा कि ग्वालियर के पास पांडे जी पुजारी थे वाराणसी के एक मंदिर के, और एक पीर ने उन्हें कहा कि ग्वालियर के पास एक छोटा सा गांव है, उस गांव का नाम बेहट है, वहां शिव जी की एक भव्य मंदिर है, वहां जाके आप आराधना कीजिए और जरूर आपको एक संतान प्राप्त होगा। मार्कंड पांडे जी बेहट के शिव मंदिर में, भगवान शिव के मंदिर में गए। उन्होंने पूरा एक साल आराधना किया और शिव जी की असीम कृपा, एक संतान प्राप्त हुआ, जिस संतान का नाम मार्कंड जी ने रखा था रामतनु।
और ये रामतनु वो वो नवरत्न थे जो आने वाले सदियों में केवल अपना नाम न रोशन करने वाले थे, केवल ग्वालियर का नाम न रोशन करने वाले थे, लेकिन पूरी भारत माँ का नाम रोशन करने वाले थे। ध्रुपद की कला को निहार, निखार कर उन्होंने ध्रुपद के साथ वीरों की कथा को जोड़ा, देवताओं की कथा को जोड़ा, राजाओं की कथा को जोड़ा। और ये अतिशयोक्ति नहीं है और आश्चर्य की बात नहीं है कि शहनशाह अकबर के दरबार में जो 36 विशेष संगीतकार थे, उनमें से 15 इस ग्वालियर की तपस्व भूमि से थे। इस माटी में वो क्षमता है। और कहा जाता है ग्वालियर के बारे में कि यहाँ तो नवजात शिशु भी सुर में रोते हैं। तानसेन जी शहंशाह अकबर के दरबार के नवरत्न बने और नवरत्न बनते बनते शहंशाह अकबर ने उन्हें सम्मानित किया कशब भरणवाणी विलास के पुरस्कार के साथ उन्हें सम्मानित किया। ये कहानी महान तानसेन जी की, और ये कहानी अकेले महान तानसेन जी की नहीं है। शायद आप में से कोई भी ये न जानते हों कि महान बैजू बावरा, जिनके नाम पर मैंने सुना है कि कल एक नया पुरस्कार की घोषणा की गई है, और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ मध्य प्रदेश की सरकार को भी, उन महान बैजू बावरा जी की समाधि भी और कहीं नहीं लेकिन हमारे चंदेरी के किले में ही है। बैजू बावरा तानसेन। और इस कहानी में एक और संगम है, कला संस्कृति। उस जमाने में राजा महाराजाओं के छत्र छाया में आगे बढ़ती थी। आज सरकार के छत्र छाया में, भारत सरकार के छत्र छाया में, औद्योगिक घरानों के छत्र छाया में आगे बढ़ रही है। चाहे शहंशाह अकबर के दरबार में हो, चाहे ग्वालियर घराने के महाराजाओं के दरबार में हो। मेरे पूर्वज महाजी महाराज, जिन्होंने मराठा साम्राज्य को एक ऐसी ऊंचाई पे पहुंचाया था कि जहां अफगानिस्तान तक मराठा साम्राज्य का भगवा झंडा उन्होंने गाड़ कर रखा था। अहमद शाह अब्दाली का सामना किया था। पर उस वीर योद्धा की एक और पहलू थी। महाजी महाराज स्वयं एक बहुत सुंदर अच्छे भजन गायक होते थे। और कुछ पंक्तियां उनकी जो उन्होंने स्वयं लिखी कृष्ण भजन की, आपके सामने मैं प्रस्तुत करना चाहता हूं। मोहन माधव रूप को, मोहन माधव रूप को देखी नयन ललचाए, मोहन माधव रूप को देखी नयन ललचाए, दर्शन दीजे वेगी दे, दर्शन दीजे वेगी दे, प्यारे पित इन आए। जहां महाजी महाराज की एक कवि के रूप में एक अवतार भी थी, वहां जयाजी महाराज भी जहां एक कुशल शासक थे, उसी के साथ साथ भारतीय शास्त्रीय संगीत में रुचि रख, रखते थे और उस्ताद हस्सू खां और उस्ताद हद्दू खां से गायन उन्होंने सीखी और जहाँ एक तरफ गायन सीखी वहीं उस्ताद अमीर खां से सितार वादन भी सीखा। तो ये एक संगम होता था इस पवित्र भूमि के कई शासकों की। राजा मान सिंह की दरबार में गायन की कितनी वृद्धि हुई है उससे हम भली भांति परिचित हैं। और ये 500 साल पुराना इतिहास है हमारे अंचल का, हमारी भूमि का, जिसे हमें आगे ले जाना होगा। मियां तानसेन के बारे में कहा जाता था कि वो तो दीपक को गाकर भी जला देते थे और उनकी ध्रुपद शैली में इतनी क्षमता होती थी, पर वे अकेले नहीं हैं। ग्वालियर घराने ने इतने प्रसिद्ध और क्षमतावान गान के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, संस्कृति के क्षेत्र में नवरत्नों को पैदा किया है। हमारे उस्ताद अमजद अली खां के पिताश्री उस्ताद हाफिज अली खां और उस परिवार की चार पीढ़ियाँ का, पीढ़ियों की एक ग्वालियर राज परिवार के साथ रिश्ता रहा है। और आज ग्वालियर में प्रसिद्ध सरोद घर उस कहानी की वाचन दिन प्रतिदिन करती है, जहाँ एक तरफ उस्ताद हाफिज अली खां और उनका परिवार, दूसरे तरफ बनारस में सिंधिया परिवार के बालाजी घाट पर शहनाई के महारथी उस्ताद बिस्मिल्लाह खां रोज उस घाट के तट पर बैठकर रियाज करते थे। तो एक कला संस्कृति का बहुत पुराना इतिहास रहा है और एक कीमती धरोहर इस ग्वालियर की माटी ने उस कला और संस्कृति की सींची है।
वर्तमान पीढ़ी में चाहे उल्लास कशालकर जी हों, मालिनी राजुरकर जी हों, मीता पंडित, लक्ष्मण कृष्णराव पंडित जी की परिवार, और या सरस्वती मंडल जी हों, ये सब खुली ख्याल गायकी की प्रसिद्ध धरोहर हैं, जो वर्तमान के आज हमारे गायक भी उसी घराने से आते हैं। तो एक तरफ ध्रुपद, दूसरे तरफ ख्याल और ग्वालियर दोनों का संगम। ये आपकी और हमारी धरोहर है और इस माटी ने सदैव उस कला और संस्कृति और उस क्षमता को रोशन किया है, जिसे आज हमें अपने दिल के करीब नहीं केवल रखना है, लेकिन इस संस्कृति और इस कला की जो धरोहर है, आज भी हमारे युवा पीढ़ी में पूरी तरह से सुशोभित है। मैंने नई टेक्नोलॉजी के आधार पर कई यूट्यूब पर ख्याल और ध्रुपद के हमारे ग्वालियर के गायकों को भी सुना है, जो घर के चार दीवारी में बैठकर रोज रियाज करते हैं और कोई किले के तट पर, कोई सास बहू मंदिर के समीप अपने ख्याल और ध्रुपद की कला की क्षमता को पूरे विश्व को दिखाते हैं। इस क्षमता को हमें आगे बढ़ाना है। यही एक प्रण और संकल्प, एक सच्ची श्रद्धांजलि हमारे महान तानसेन जी के लिए होगी। और इन्हीं शब्दों के साथ इस तानसेन महोत्सव को हम लोग अपने दिल मर, दिल में बसाकर आगे का मार्ग प्रशस्त करें। इन्हीं शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद। सर्वविदित है, श्रीमंत सिंधिया परिवार सदैव समग्र भारतीय कलाओं का संवर्धन और कलाकारों को प्रोत्साहित करता रहा है और वही संस्कार आप में परिलक्षित हो रहे हैं। आज के इस अवसर पर आपका सार्थक उद्बोधन हम सबके लिए महत्वपूर्ण है। धन्यवाद, आभार। विश्व संगीत समागम।